इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि बजट की जानकारी दोंगा चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो अब 7 लाख रुपए तक की सलाना कमाई तक कोई टैक्स नहीं देना होगा और क्रसे जुड़े स्टार्ट अप्स को प्राथमिक्ता दी जाएगी अगामी तीन वर्षों में केंसरकार 3.5 लाख आधिवासी चात्राओं के लिए 740 एकलब मॉडल आवासी विद्धारे शुरू करेगी कॉपरेटिव के लिए TDS सीमा बढ़ाकर 3 करोड की गई खिलोने, साइकल, आटो मोबाइल सस्ते होंगे और इलेक्ट्रोनिक वान सस्ते होंगे विदेश से आने वानी चांदी की चीज़ें महंगी होंगी देशी, किचन, चिमनी महंगी होगी कुछ मुबाइल, फोन, कैमरे के लेंस सस्ते होंगे सिगरेट महेंगी होगी महिला सम्मान बचत पत्र योजना शुरू होगी इसमें महिलाओं को दो लाग की बचत पर 7.5% का ब्याज मिलेगा वरिष्ट नागरिक खाता इसकीम की सीमा 4.5 लाग से 9 लाग की जाएगी 2014 से बने मौझूदा 157 मेडिकल कॉलेज के साथ कोलेगेशन में 157 नए नर्सिंग कॉलेज स्थापिर किया जाएगी पीएम आवास योजना के खर्च को 6% से बढ़ा कर 89,000 करोड रुपए से अधि किया जा रहा है बच्चों और युगाओं के लिए नैशनल डिजिटल लाइबरेरी स्थापिर की जाएगी पशुपालन, डेयरी और मतसे पालन पर ध्यान देते हुए क्रिसीरिन लच्छे को बढ़ा कर 20,000 करोड रुपए किया जाएगा क्रिसी से जुड़े स्टार्ट अप को प्राजमिक्ता दी जाएगी साथ सबका विकास के तहद वन्चितों को दी जाएगी वरियता 5G एप और सेवाओं को विक्सित करने के लिए 100 लैप ग्रीन एनर्जी के लिए 35,000 करोड का वंटन हरित विकास पर खास जोर होगा बच्चों और लिवाओं के लिए नैशनल डिजिटाल लाइबरेरी सापित की जाएगी पशफालन डेरी और मदस्पालन पर ध्यान देते हुए क्रिशी रियन लच्छ को बढ़ा कर 20,000 करोड रुपए किया जाएगा क्रिशी से जूड़े स्टार्टप को प्रादमिक्ता दी जाएगी अगले तीन सालों में सरकार आदिवासी छात्रों को समर्थन देने के लिए 741 कलव मौडल स्कूलों के लिए 38,880 सिच्छकों और सहायक कर्मिचारियों की नियुक्ति करेगी देश में 50 नए एरपोर्ट बनाये जाएंगे पहचान पत्त के तौर पर पैन को मानिता मिल गई है AI के लिए Center for Intelligence कभी जो हो गया है नगर निगम अपना बॉंड ला सकेंगे PM आवास योजना का फंड बढ़ाया जाएगा अगले वित्य वर्ष में रेलवे के लिए 2.40 ला करोड रुपाय का प्रावधान किया गया यानि की वेकेंसी भी आएंगी इसे जो है रिलेटर अगले एक साल तक मुफ्त अनाज योजना इसके लिए 2.0 करोड रुपाय का बजट पूंजी निवेश परिवेश 33 प्रिशे से बढ़ाकर 10,00 करोड रुपाय किया जा रहा है जो कि एक सकल घरे लुद पातका 3.3 प्रिशेत होगा महा मारी से प्रभावित MSME को रहत दी जाएगी पांच जीपर रिसर्च के लिए इंजिनरिंग कॉलेजों में बनेगी सौल लैब और सीवर सफाई मशीन अधारित होंगे यह जानकारिव क्यासी लेगी वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मैंने कम समय में आपको शॉर्ट कट में बताया यह कैसे लगा आपको वीडियो कमेंट करें वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें जाहें दो